दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
हैं।
आज की पहली खबर, बिहार में अब कोरोना टीका से नहीं रहेगा कोई वंचित। 22 फरवरी से पंचायतों में सभा बुलाकर होगा टीकाकरण। जी हाँ, बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान को प्रभावी बनाने को लेकर 22 फरवरी को सभी पंचायतों में आम सभा आयोजित कर टीकाकरण किया जाएगा।
इसके
इसके पूर्व 14 से 19 फरवरी के बीच सभी वार्डों में वार्ड वार आम सभा कर टीका लगेंगे। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने राज्य के सभी जिले के डीएम और सिविल सर्जन को इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया है।
है।
साथ ही आपको बता दें कि राज्य में विभिन्न आयु वर्ग के व्यक्तियों को कोरोना टीका दिया जा रहा है। इसी क्रम में 15 से 18 वर्ष के किशोरों और टीके की दूसरी खुराक ले चुके व्यक्तियों को 9 मई या उनचालीस सप्ताह बाद बूस्टर डोज भी दिया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, 26 फरवरी से होगा इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन। छह सेंटर पर होगी मैट्रिक व इंटर की कॉपियों की जांच। हर मूल्यांकन केंद्र पर 100 से 250 शिक्षकों की नियुक्ति। जी हां, जल्द रिजल्ट जारी करने के मद्देनजर मैट्रिक परीक्षा की समाप्ति के दो दिन बाद इंटर की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन शुरू होगा।
टी गा
जिले में 26 फरवरी से 8 मार्च तक छह केंद्रों पर इंटर कॉपियों की जाँच होगी, जबकि मैट्रिक की कॉपियों की जाँच 5 से 17 मार्च तक छह केंद्रों पर ही होगी।
गी
जिला शिक्षा विभाग की ओर से भेजे गए प्रस्ताव को स्वीकृति देते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने केंद्रों को सूची जारी की है।
है।
मूल्यांकन केंद्र पर कदाचार मुक्त व गुणवत्तापूर्ण जांच के लिए प्रशासनिक सहयोग लिया जाएगा। कॉपियों की जांच के लिए सुबह साढ़े नौ बजे से मूल्यांकन में योगदान देने वाले सभी कर्मियों की एंट्री अनिवार्य होगी। मूल्यांकन सुबह दस से शाम पाँच बजे तक होगा। जरूरत पड़ी तो इसके बाद भी दूसरी शिफ्ट में जांच कराई जा सकती है। हर मूल्यांकन केंद्र पर 100 से 250 शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति होगी। अगली बड़ी खबर, आज से बिहार के स्कूल पूरी क्षमता के साथ खुलेंगे। विवाह समारोह में भी अब रोक नहीं पड़े ये निर्देश। जी हाँ, कोरोना संक्रमण की दर में लगातार आ रही कमी को देखते हुए राज्य सरकार ने 14 फरवरी यानी आज से अगले आदेश तक सभी प्रकार के प्रतिबंधों को हटा लिया है। गृह विभाग ने आदेश जारी करते हुए कहा है कि 14 फरवरी से सभी शिक्षण संस्थान, प्रशिक्षण एवं कोचिंग संस्थान उनके कार्यालय एवं छात्रावास शत प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुलेंगे। ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण कार्य को प्राथमिकता दी जा सकेगी। कोविड अनुकूल व्यवहार व मानक का पालन करते हुए परीक्षाएं भी ले जा सकेगी। विवाह समारोह सहित श्राद्ध कार्यक्रम अब सामान्य रूप से आयोजित किए जा सकेंगे। साथ ही सभी धार्मिक स्थल, सिनेमा हॉल, पार्क, उद्यान, रेस्टोरेंट व खाने की दुकानें, club, gym, stadium, sport complex, swimming pool, shopping mall और दुकान सामान्य रूप से खोले जा सकेंगे।
अगली बड़ी खबर, बिहार की पंचायतों के लिए होगी आठ हजार सड़सठ IT सहायकों की नियुक्तियां, ग्रामीणों को मिलेगी बड़ी सुविधाएं। जी हां, ग्रामीणों को अब प्रखंडों का चक्कर नहीं लगाना होगा। शीघ्र ही उन्हें लोक सेवा केंद्रों के जरिए पंचायतों में जाति, आवासीय आय और आचरण प्रमाण पत्र मिलने लगेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पंचायतों के लिए एक एक लेखपाल एवं IT सहायकों की नियुक्तियां होगी। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने यह जानकारी दी है। वह भाजपा प्रदेश मुख्यालय में पंचायती राज विभाग में एक वर्ष के कार्यालय की उपलब्धियां गिना रहे थे। अगली बड़ी खबर, महागठबंधन से 21 सीटों के प्रत्याशियों की सूची जारी, 20 पर आरजेडी तो एक सीट पर सीपीआई। जी हां, राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने निकाय कोटे से होने वाले विधान परिषद चुनाव के लिए 21 उम्मीदवारों की सूची रविवार को जारी की है। जारी की गई सूची में 20 उम्मीदवार राजद के हैं, जबकि एक भागलपुर सीट सीपीआई को दी गई है। जगदानंद सिंह ने कहा कि महागठबंधन में सभी वर्ग का ख्याल रखा गया है। पूर्णिया, समस्तीपुर और नवादा के उम्मीदवार की घोषणा एक दो दिन में कर दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, राजद के आधार वोट बैंक में कांग्रेस लगाएगी सेंध, कांग्रेस उम्मीदवारों के नाम तय, ऐलान जल्द। जी हाँ, स्थानीय निकाय कोटे से होने वाली सभी 24 सीटों पर होने वाले चुनाव के लिए कांग्रेस आगामी 10 दिनों के भीतर उम्मीदवारों की औपचारिक घोषणा कर देगी। प्रदेश नेतृत्व उम्मीदवारों की सूची को अंतिम रूप देने में जुटा है। जल्द ही वह सूची आलाकमान को सौंपी जाएगी। पार्टी नेताओं के अनुसार उम्मीदवार चयन को लेकर बनाए गए पर्यवेक्षकों ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। हर एक सीट के लिए संभावित विजय के मद्देनजर प्रत्याशियों का चयन किया गया है। अधिकतर सीटों के लिए एक से अधिक उम्मीदवारों के नाम तय किए गए हैं। अगली बड़ी खबर, सैलानियों के लिए राजगीर जू सफारी बनकर तैयार, गाड़ी में बैठकर पास जाकर करिए शेर और बाघ का दीदार। जी हाँ, देशी विदेशी सैलानियों को एक और बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है। एक सौ इक्यानवे दशमलव बारह हेक्टेयर में फैला राजगीर जू सफारी बनकर तैयार हो गया है। 16 फरवरी से इसकी शुरुआत हो सकती है। इसके बाद राजगीर के पर्यटन स्थल में एक और नया आयाम जुड़ जाएगा। यह जू सफारी सैलानियों के लिए रोमांच से भरा होगा। इसमें दर्शक शेर और बाघ को खुले में विचरण करते और दहाड़ मारते हुए बंद गाड़ी में बैठकर देख सकेंगे। आपको बता दें कि पटना जू से 35 जानवर राजगीर जू सफारी गए हैं। बंगाल और गुजरात जू से भी शेर और बाघ लाए गए हैं। जू सफारी पार्क को स्वर्णगिरी पर्वत और बेबारी गिरी पर्वत के बीच की घाटी वाले हिस्से में विकसित किया गया है। इसमें बहत्तर हेक्टेयर क्षेत्रफल का पुराना मृग विहार भी समाहित है। अगली बड़ी खबर, चारा घोटाले में लालू पर फैसला 15 फरवरी को। देश का पहला ऐसा मामला जिसमें स्कूटर बाइक पर हरियाणा से रांची तक ढोए गए साड़। जी हाँ, नौ करोड़ रुपए के देश के बहुचर्चित चारा घोटाला केस में से एक डोरंडा ट्रेजडी के गबन के मामले में 15 फरवरी को सीबीआई की विशेष अदालत फैसला सुनाएगी। इस मामले में पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव भी आरोपी है। अब उस सबकी निगाहें कोर्ट के फैसले पर टिकी है कि इस केस में क्या होगा, क्या वे पांचवें केस भी लालू दोषी करार दिए जाएंगे या बरी हो जाएंगे। इससे पहले लालू को चार अन्य मामले में दोषी करार दिया जा चुका है। अब तक वह छह बार जेल भी जा चुके हैं। अभी दुमका ट्रेजडी मामले में जमानत पर बाहर है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बनेगा भव्य विराट रामायण मंदिर, 270 फीट है ऊंचाई, सबसे बड़ा 33 फीट का शिवलिंग 2027 तक होगा तैयार। जी हाँ, पूर्वी चंपारण के चिकिया केसरिया के पास जानकीपुर में विराट रामायण मंदिर बन रहा है। यह बिहार का सबसे भव्य मंदिर होने के साथ ही देश के सबसे बड़े मंदिरों में एक होगा। मंदिर की खास बात यह है इसकी ऊंचाई, यह 270 फीट ऊंचा, 1080 फीट लंबा और 540 फीट चौड़ा होगा। वैशाली से 60 और पटना से 120 किलोमीटर दूर इस भव्य मंदिर को बनाने का कॉन्सेप्ट पटना के महावीर मंदिर के सचिव आचार्य किशोर कुणाल का है। किशोर कुणाल पूर्व आईपीएस है। उन्होंने महावीर मंदिर के साथ ही पटना में महावीर कैंसर संस्थान और महावीर आरोग्य संस्थान की स्थापना भी की है। अगली बड़ी खबर, शिक्षक अभ्यर्थियों को 25 से पहले मिलेगा नियुक्ति पत्र, तैतालीस हजार अभ्यर्थियों के लिए घोषणा, बजट सत्र में बिहार सरकार नहीं चाहती है हंगामा। जी हाँ, बिहार सरकार का शिक्षा विभाग प्रारंभिक नियोजित शिक्षक अभ्यर्थियों को 25 फरवरी से पहले नियुक्ति पत्र देने की तैयारी कर रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि सरकार चाहती है कि 25 फरवरी से शुरू होने वाले बजट सत्र में इससे जुड़ा कोई सवाल न उठे। इसे लेकर शिक्षा विभाग के मुख्य अपर सचिव संजय कुमार सोमवार को समीक्षा बैठक करेंगे। बता दें कि छठे चरण के प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के तहत चयनित तैंतालीस हजार अभ्यर्थियों को सरकार ने 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र देने की घोषणा की है। शिक्षा विभाग के सूत्रों ने कहा है कि अब तय तारीख से पहले ही दे दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा में इस बार कई नियम बदले, फोटो से ही पकड़ा जाएगा फर्जीवाड़ा। जी हाँ, सत्रह फरवरी से आयोजित होने वाले मैट्रिक की परीक्षा में इस बार कई नियम बदले हुए रहेंगे। अब मुन्ना भाई परीक्षा देने में सफल नहीं हो पाएंगे। जी हाँ, कदाचार मुक्त वातावरण में परीक्षा संचालन को लेकर केंद्र अधीक्षकों को विशेष निर्देश दिए गए हैं। नियमों में कई बदलाव रहने के कारण परीक्षा से जुड़े अधिकारियों तथा कर्मियों को इसके हर एक बारीकियों से अवगत करा दिया गया है। परीक्षा कक्ष में हर परीक्षार्थियों के रोल नंबर तथा नाम के साथ ही सीट निर्धारित की जाएगी। परीक्षार्थी के ओएमआर उत्तर पत्रक में प्रश्न पत्र उत्तर पुस्तक के साथ रोल नंबर और रोल कोड का मिलान किया जाएगा। इससे परीक्षार्थियों को भी अपना सीट खोजने में आसानी होगी। वहीं फर्जी परीक्षार्थियों की पहचान करना मुश्किल नहीं होगा। दरअसल हमेशा दूसरे के बदले परीक्षा देने का मामला सामने आता है। दूसरे के बदले परीक्षा दे रहे मुन्ना भाइयों को आसानी से पहचान करना अब इस नए नियम के तहत आसान हो जाएगा। पहले जहां सिर्फ एडमिट कार्ड से फोटो का मिलान होता था, वहीं अब कई जगहों पर मिलान की प्रणाली रहेगी, जिससे फर्जी परीक्षार्थियों की मुश्किलें बढ़ जाएगी। फोटो का मिलान इसमें काफी कारगर होगा। अगली बड़ी खबर, जल्द बिहार के इस अस्पताल में मरीजों को मुफ्त में मिलेगी हेपेटाइटिस बी और सी की दवा, जांच भी होगी फ्री। जी हां, national viral hepatitis control programme के तहत बिहार में बनाए गए मॉडल सेंटर के तौर पर आईजीआईएमएस में भी हेपेटाइटिस बी और सी के मरीजों को दवा और जांच की सुविधा मुफ्त में देने की कवायद शुरू कर दी गई है। बहुत जल्द ही यह सुविधा आईजीआईएमएस में शुरू होगी। आईजीआईएमएस के स्थापना दिवस पर आयोजित उन्मुखी कार्यक्रम में विशेषज्ञों ने यह बात कही है। बड़ी खबर, बिहार में लंबी पड़ी ठंड, इस बार गर्मी पड़ेगी कम, तीन दिनों में चार डिग्री नीचे आएगा पारा। बीते साठ साल में जब जब चली है शीतलहर, तब तब गर्मी ने कम झुलसाया है। जी हाँ, इस साल बिहार में मई जून में लोगों को उतनी गर्मी नहीं झेलनी पड़ेगी जितनी दोनों महीने में पड़नी चाहिए, क्योंकि बीते साठ वर्ष में जब भी प्रदेश में लंबे समय तक अत्यधिक ठंड और शीतलहर रही है, तब तब मई में अधिकतम तापमान 40 से 41 डिग्री सेल्सियस तक ही पहुंचा है। लेकिन जब भी जनवरी में कम ठंड पड़ी है, मई में अधिक गर्मी पड़ी है। अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के साथ ही बारिश भी कम हुई है। वहीं अधिक ठंड पड़ने पर मई में तापमान के बढ़ते ही बारिश हुई है तथा अधिकतम तापमान भी तेजी से कम हुआ है। इस कारण माना जा रहा है कि इस साल मई जून में पड़ने वाली गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू ने दिसंबर की सत्रांत परीक्षा की तारीख की जारी, कोरोना के कारण किया गया था स्थगित, अब 4 मार्च से 9 अप्रैल तक किया जाएगा आयोजित। जी हाँ, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की दिसंबर 2021 की सत्रांत परीक्षा दिनांक 6 जनवरी 2021 को जारी अधिसूचना के आलोक में कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण एवं देश के कई भागों में लगे रात्रिकालीन कर्फ्यू के मद्देनजर स्थगित कर दी गई थी। इग्नू की उक्त परीक्षा दिनांक 4 मार्च से 9 अप्रैल तक आयोजित की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिसूचना के आलोक में परीक्षा के आयोजन से संबंधित अंतिम डेट शीट शीघ्र ही इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी एवं हॉल टिकट भी परीक्षा आरंभ होने से प्रस्तावित तिथि से एक सप्ताह पूर्व अपलोड कर दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और आपके जिले में ठंड कितनी ज्यादा है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।